आज हमारे पास अनेक रोगों के लिए अनेकों औषधियाँ हैं, परंतु जो असर आयुर्वेदिक औषधियाँ हमारी बीमारियों पर दिखाती हैं, वो कोई और औषधि नहीं कर सकती। यही कारण है कि हम हर बार आपको एक नई औषधि से अवगत कराते हैं। नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel पर। आज हम जिस आयुर्वेदिक औषधि के बारे में बात करेंगे उसका नाम है असालू। असालू को संस्कृत में रक्तराजी, चंद्रसूपम वास पुष्पा, हिंदी में हालों, मारवाड़ी में असालू व लैटिन में लेपिडम सैटिवम के नाम से भी जाना जाता है। असालू का स्वरूप। असालू पूरे भारतवर्ष में बोई जाती है। इसका पौधा सरसों के पौधे की तरह होता है और इसके पत्ते भी कटे हुए होते हैं। इसके फूल नीले रंग के होते हैं और ये जून के अंत में लगते हैं। इसकी जड़ें लंबी और सफ़ेद रंग की होती हैं। असालू के गुण, दोष व प्रभाव। असालू में calcium, iron, folic acid, vitamin A, vitamin C, fibre, glutamic acid, leucine, linolenic acid इत्यादि होने की वजह से इसे बहुत गुणकारी माना गया है। असालू में एंटी अस्थमैटिक गुण होने की वजह से इसे अस्थमा के मरीजों के लिए बहुत ही उपयोगी माना गया है। इसे हिचकियां बंद करने और चर्म रोग से जुड़ी समस्याओं को ठीक करने में भी बहुत कारगर माना गया है। आयुर्वेद के मतानुसार यह औषधि गर्म, कड़वी, पौष्टिक, बाजीकरण और कामोद्दीपक है। यह वात, कफ, अतिसार व त्वचा के रोगों को नष्ट करने वाली माना गया है। दुग्धयुक्त असालू को अभिघात रोग, नेत्र रोग, चर्म रोग और रुधिर विकार को दूर करने वाली माना गया है। असालू के उपयोग। रुधिर विकार, हिचकी, अतिसार और रुधिर विकार के रोग में यह औषधि बहुत ही उपयोगी है। आमाशय की पीड़ा, इसका काढ़ा पीने से आमाशय की पीड़ा मिट जाती है। सूजन, असालू के बीजों को कूटकर नींबू के रस में मिलाकर लेप करने से सूजन ठीक होती है। श्वास और खांसी, इसकी डालियों को पानी में खौलाकर उस पानी को पिलाने से श्वास और सूखी खांसी मिटती है। खूनी बवासीर, असालू का शरबत बनाकर पिलाने से खूनी बवासीर में लाभ होता है।
अतिसार, इसकी जड़ के चूर्ण की फंकी देने से दस्त की शंका होती है और अतिसार मिटता है। खुजली और दाद। दाद और खुजली पैदा करने वाले पदार्थों के विष को उतारने के लिए इसके बीजों का रस निकालकर पिलाना चाहिए। तो यह थी असालू से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। अगर हमारे द्वारा दी गई ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगली बार हम फिर मिलेंगे एक नई औषधि और उससे जुड़ी जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।